हरिओम। कन्या तस्य वधाय या विषमयी गूढं प्रयुक्ता मया। दैवात् पर्वतकस्तया विनिहतो यस्तस्य राज्यार्धभाक्। ये शास्त्रे सुरशेषु च प्रणिहितास्तैरेव ते घातिता। मौर्यस्यैव फलन्ति पश्य विविध। मौर्यस्यैव फलन्ति पश्य विविध। श्रेयांसि मे नीतयः। मुद्रा राक्षसम की कक्षा में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। जैसा कि हम वर्तमान में मुद्रा राक्षसम इस नाटक के दूसरे अंक को पढ़ रहे हैं, कल के व्याख्यान में हमने देखा था कि राक्षस अमात्य राक्षस का जो मित्र है विराध गुप्त आहितुंडिक, वो कुसुमपुर की सारी बातों को बता देता है कि किस प्रकार से जो जो व्यक्ति आपने चंद्रगुप्त को मारने के लिए प्रयुक्त किए गए थे वो स्वयं ही मारे गए, यानी कि उल्टा खेल हो गया। जो जिसको मारने के लिए गया था वो उसको उसका कुछ भी नहीं बिगाड़ सका, परंतु वो स्वयं ही मारा गया अपने ही कर्म के माध्यम से। और हुआ भी ऐसा ही जो हमने कल के व्याख्यान में देखा। अब इन सब बातों को जब राक्षस ने अपने गुप्तचर से, अपने मित्र से, विराध गुप्त से सुना तो वो दुखी हो रहा है और बता रहा है इस श्लोक के माध्यम से कि क्या-क्या हुआ वहां पर। जो ये श्लोक में मैंने बताया आपको, श्लोक मैंने जो अभी आपके सामने उच्चारित किया उसमें बताया जा रहा है। क्या कह रहा है कि प्रत्येक पंक्ति का प्रत्येक पंक्ति में ही अर्थ बैठा हुआ है। कैसे, हम देखते हैं। जैसे देखिए, कह रहे हैं कि एक मिनट मैं इसको अंडरलाइन कर देता हूं, फिर हम इसी प्रकार से इसका अर्थ देखेंगे। पहली लाइन देखिए, कन्या तस्य वधाय या विषमयी गूढ़म प्रयुक्ता मया। करें तस्य वधाय या विषमयी कन्या मया गूढ़म प्रयुक्ता। कह रहे हैं तस्य कस्य, तस्य चंद्रगुप्तस्य, उस चंद्रगुप्त के वध के लिए जो विष कन्या मैंने प्रयुक्त की गई थी चुपचाप से, गूढ़म प्रयुक्ता मया प्रयुक्ता, कर्मवाच्य में है, ठीक है, इसलिए तृतीया है कर्म में। तो मैंने जो विष कन्या चंद्रगुप्त को मरवाने के लिए जो चुपचाप से भेजी हुई थी, दैवात पर्वतकस्तया विनिहतः, तया विष कन्यया उस कन्या के द्वारा, उस विष कन्या के द्वारा भाग्य से वो पर्वतक नाम का जो व्यक्ति था वही मारा गया। चंद्रगुप्त नहीं अपितु पर्वतक मारा गया। दैवात दैवात का मतलब भाग्यवशात। भाग्य से वो पर्वतक ही मारा गया, विनिहत। यह तस्य राज्यार्ध भाग जो पर्वतक उसके राज्य का आधा भागी था, जिसको चंद्रगुप्त का आधा राज्य मिलने वाला था, ऐसा आचार्य चाणक्य ने पहले कहा था, वो मारा गया। मेरे ही द्वारा जो कन्या मैंने प्रयुक्त की गई थी कि वो चंद्रगुप्त को मारे, परंतु उसने चंद्रगुप्त को तो कुछ नहीं कर पाई, परंतु उसके माध्यम से, उस कन्या, विष कन्या के माध्यम से पर्वतक मारा गया जो आधे राज्य का भागी होने वाला था, जो आधे हिस्से का हिस्सेदार होने वाला था। तो ये बात हो गई दो ऊपर वाली पंक्तियों में। फिर क्या करें ये शस्त्रेषु रसेषु च प्रणिहिताः तैः एव ते घातिताः। कह रहे हैं जो शस्त्रों में, जैसे दारू वर्मा वगैरह, वैरोचक वगैरह, वरवरक वगैरह जो शस्त्रों में जिनको प्रयुक्त किया गया था कि आप इन इन शस्त्रों का प्रयोग करते हुए चंद्रगुप्त को मारना। किसी को कहा था कि स्तंभ गिरा देना, किसी को कहा था कि चाकू या तलवार से उसका वध कर देना तो ये शस्त्रेषु प्रणिहिता प्रणिहिता नियुक्ता। अर्थात जिनको शस्त्रों को दे करके मैंने भेजा था कि आप इन शस्त्रों से उनका वध करना, तई ही एव ते घातिता, उन्हीं से वह मारे गए। अर्थात जिससे बोला था कि आप उस व्यक्ति को मारना, उससे वो व्यक्ति को तो नहीं मारा पाए, अपितु स्वयं ही मारे गए। हुआ ही ऐसा आपने देखा था। और दूसरी बात भी कह रहा है, रसेशु, जो रसों में, रस का मतलब क्या है? विष है यहाँ पर। ऐसा भी प्रश्न पूछा जा सकता है, रसेशु का मतलब यहाँ पर क्या है? और जिसको रस दिया था, रस का मतलब विष दिया था, वो भी अपने विष से ही मारा गया। जैसे हमने देखा कि जो वैद्य था वह चंद्रगुप्त को भोजन में विष मिला करके दे रहा था, चाणक्य ने उसको सोने के पात्र में डाल करके देखा तो उसका रंग बदल गया, तो उन्होंने वो विष उस वैद्य को ही पिला दिया, तो उसी से मारा गया कि नहीं? और उसी प्रकार से शस्त्र में जो दारुवर्मा वगैरह चंद्रगुप्त को मारने का प्रयास कर रहे थे, वो खुद ही उसके नीचे दब करके मर गए या आपस में लड़के मर गए। समझ में आ गया होगा। नीचे वाली लाइन में करें, मौर्यस्यैव फलंति पश्य विविध श्रेयांसि मे नीतयः। मे नीतयः अर्थात राक्षसस्य नीतयः। राक्षस कह रहा है ना कि मेरी जो नीतियाँ हैं, मेरी जो योजनाएँ हैं, जो मैं उपाय कर रहा हूँ, वो मेरी नीतियाँ मेरे काम नहीं आ रही है, वो चंद्रगुप्त के कल्याण के लिए ही बन जा रही है। जो मैं सोच रहा हूँ कि इससे मैं चंद्रगुप्त को मार लूँगा, पर वो चंद्रगुप्त को मारना छोड़ करके चंद्रगुप्त का कल्याण जो कर दे रही है। मौर्यस्य एव विविध श्रेयांशी फलंती, विविध प्रकार की, नाना प्रकार की श्रेयांशी मतलब कल्याणानी, श्रेयांशी माने कल्याणानी, कल्याणकारी जो श्रेय हैं, जो श्रेय हैं वो उसके लिए ही हो, मौर्यस्य इव, मौर्य के लिए ही, मौर्य की ही संबंध में है, षष्ठी हो गई है इसलिए मौर्यस्य एव फलंती। ऐसा भी कह सकते मौर्या एव फलंती पश्य विविध श्रेयांशी में नीतयः, ऐसा भी कह सकते थे, पर संबंध में षष्ठी है तो इसलिए मौर्यस्य एव। समझ में आ गया होगा कि राक्षस कह रहा है कि जो जो मैं कर रहा हूँ कि ये चंद्रगुप्त मारा जाए, पर नहीं मारा जा रहा है, उन मेरे उपायों से उसका कल्याण ही हो जा रहा है उल्टा। ठीक है, तो समझ में आ रहा होगा। इसमें विषम अलंकार है। विषम अलंकार आपके मन में खुद ही आ रहा होगा कि विषम बातें हो रही हैं, क्योंकि आचार्य मम्मट ने विषम के चार भेद किए हैं, उसमें दूसरा नाम, दूसरा वाला जो भेद है उसमें ऐसा ही है कि किसी कर्ता का जो कार्य सिद्ध तो न हो रहा हो, अपितु उसमें और हानि हो जा रही हो, अपना ही विनाश हो जा रहा हो, वहाँ पर विषम अलंकार होता है। तो सरल श्लोक है, कुछ समझ में आ ही गया होगा आपके, नहीं आएगा तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं कि यहाँ पर दोबारा बताएँ, ठीक है, तो बता दिया जाएगा। इसमें शार्दूल विक्रीडितम नाम का छंद है और यह राक्षस कह रहा है और विषम नाम का इसमें अलंकार है। ये राक्षस ने ऐसा बोला क्योंकि सब बातें उसने सुनी तो उसका सारांश रूप में इस श्लोक में उसने कह दिया कि वास्तव में मेरे द्वारा जो बनाई गई योजना है वो मेरे काम बिल्कुल नहीं आ रही है, अपितु चंद्रगुप्त का ही कल्याण हो रहा है। तो एक बार के राक्षस यहाँ पर थोड़ा उदास जैसा हो जाता है, अपने कर्मों को छोड़ने के लिए थोड़ा सा सोचता है कि कोई फायदा ही नहीं है तो क्या किया जाए, छोड़ देना चाहिए। ऐसा उसके मन में थोड़ा सा आ रहा है करके विराध गुप्त को लगा, तो विराध गुप्त बोलता है, क्या कहता है, अमात्य तथापि प्रारब्धम अपरित्याज्यम एव। कह रहे हैं फिर भी आपका जो भी हानि हो रही है, आपको आपके व्यापार में, आपके कार्य में लाभ नहीं मिल रहा है, फिर भी आपने जिस कर्म को प्रारंभ किया है उसको छोड़ना नहीं चाहिए, करते रहिए चंद्रगुप्त का कल्याण। कहने का मतलब ये है, क्योंकि ये वास्तव में तो चाणक्य का गुप्तचर है ना, इसलिए वो राक्षस को यही बातें बताएगा जिसमें उसकी हानि हो। तो इसलिए बता रहा है कि अमात्य, आप जैसे नंद वंश के प्रमुख अमात्य, विद्वान अमात्य, क्योंकि ये जो अमात्य राक्षस है ये आचार्य चाणक्य के साथ पढ़े हैं, यहाँ तक कि आचार्य चाणक्य के ये सीनियर हैं वहाँ पर, जब ये अध्ययन करते थे तक्षशिला में तो उनके सीनियर हैं ये, उनके वरिष्ठ हैं। ये भी बहुत बड़ा बुद्धिमान व्यक्ति था राक्षस, ठीक है।
राक्षस नाम इसलिए पड़ा क्योंकि ये अत्यधिक क्रूर कर्म ज़्यादा करता था। ठीक है, वैसे वाला राक्षस नहीं है ये। तो उसने बता दिया कि प्रारब्धम अपरित्याज्यम एव। अब यह श्लोक आ जाता है। इसी श्लोक का अनुकरण करके आचार्य भर्तृहरि ने भी अपने नीति शतकम में यह श्लोक लिखा हुआ है। कर्म पद्धति में है या नहीं, कर्म में नहीं होगा शायद। तो ये श्लोक नीति शतकम में भी है। इसकी अंतिम लाइन थोड़ा परिवर्तन है, बाकी सेम यही श्लोक है। क्योंकि शूद्रक उनसे विशाख दत्त उनसे पहले हुए हैं तो पहले उन्होंने ही लिखा होगा। उनका अनुकरण करके लगभग सातवीं शताब्दी में या छठी शताब्दी में भर्तृहरि ने भी लिखा है। अब विराट गुप्त बता रहा है व्यक्ति कैसे होते हैं। तीन तरह के व्यक्ति होते हैं। प्रारभ्यते न खलु विघ्न भयेन नीचैः। प्रारभ्य विघ्न विहिता विरमन्ति मध्याः। विघ्नैः पुनः पुनरपि प्रतिहन्यमानाः। विघ्नैः पुनः पुनरपि प्रतिहन्यमानाः। प्रारब्धमुत्तमगुणास्त्वमिवोद्वहन्ति। प्रारब्धमुत्तमगुणास्त्वमिवोद्वहन्ति। ये श्लोक मुझे लगता है आप इस स्तर पर आए हैं तो आप सभी लोगों ने ये एक बार अवश्य सुना होगा इसके बारे में, क्योंकि ये बहुत ही अच्छा सुभाषित है। हम किसी भी लक्ष्य के लिए बढ़ रहे हैं तो आप भी अभी इस वीडियो को देख रहे हैं तो किसी न किसी परीक्षा की तैयारी कर रहे होंगे तो आपके लिए भी बहुत महत्वपूर्ण श्लोक है ये। इसमें बताया गया है कि इस संसार में तीन तरह के व्यक्ति होते हैं। पहले वो जो, वो व्यक्ति कैसे होते हैं जो अपने लक्ष्य की तैयारी कर रहे होते हैं, वो लक्ष्य की तैयारी करने वालों में भी तीन तरह के लोग होते हैं। पहले तो वो होते हैं, वह पहले लक्ष्य की तैयारी करना सोचते हैं, पर यह सोचते हैं कि अरे बीच में कोई विघ्न आ जाएगा, मेरे बस की बात नहीं है, मैं इसको पूरा नहीं कर पाऊँगा, इसलिए वो बीच में ही मतलब प्रारंभ ही नहीं करते हैं। विघ्नों के भय से वो कर्म को प्रारंभ ही नहीं करते हैं। तो वो तीन तरह के व्यक्तियों में नंबर वन के व्यक्ति है। नंबर वन का मतलब है वो नीच कोटि के व्यक्ति है, निम्न कोटि के व्यक्ति है। इसके बाद दूसरे वाले कौन से होते हैं? वो होते हैं मध्यम कोटि के। जो मैंने अभी बताया वो अधम कोटि के होते हैं और दूसरे जो होते हैं वो मध्यम कोटि के होते हैं। वो काम शुरू कर देते हैं।
काम अपना कार्य जो भी व्यवसाय है, लक्ष्य प्राप्ति के लिए उसको प्रारंभ तो कर देते हैं, जब बीच में उनको कोई समस्याएँ आने लगती हैं बार बार वो उसको छोड़ देते हैं, बीच में ही छोड़ देते हैं। तो इससे अच्छे तो अधम वाले ही थे, उनने शुरू ही नहीं किया, कुछ और कार्य शुरू कर लिया होगा। तो इन्होंने शुरू तो किया, उसमें समय बर्बाद किया, पर मध्य में जब समस्याएँ आने लगी, कुछ कष्ट आने लगे, उनका सामना न करते हुए उसको छोड़ दिया। यही बात राक्षस पर भी लागू हो रही है। कह रहे हैं कि छोड़ना नहीं है आपको, अगर ये छोड़ देता है तो लागू हो रही है, वैसे नहीं। और तीसरे व्यक्ति वो होते हैं जो उत्तम कोटि के होते हैं, अच्छे होते हैं, वो विघ्न ही पुनः पुनरपि प्रतिहन्यमाना, वो बार बार विघ्नों से धराशायी होते हैं। बार बार उनके जीवन में, उनके लक्ष्य में कई कठिन समस्याएँ आती हैं, फिर भी वो अपना कार्य पूरा किए बिना, अपने लक्ष्य को पूरा किए बिना पीछे नहीं हटते हैं, उसको पूरा करके ही वह दम लेते हैं। ठीक है, उसी प्रकार से ऊपर वाली लाइन में तो यही बात है, विघ्नैः पुनः पुनरपि प्रतिहन्यमाना प्रारब्धम उत्तम गुणाः त्वम इव उद्वहन्ति। कह रहे हैं जो उत्तम गुणों वाले व्यक्ति होते हैं, कह रहा है विराध गुप्त, वो आपकी तरह होते हैं। आपकी तरह नाम राक्षस की तरह होते हैं। प्रारब्धम उद्वहंती, जो आप, जो व्यक्ति ने कार्य शुरू कर दिया है उसको पूरा करके ही आपकी तरह छोड़ते हैं। आप किसी कर्म को शुरू करेंगे तो निश्चित रूप से उसको समाप्त करके ही छोड़ेंगे। कहने का भाव यह है। त्वम इव उद्वहंती, यहाँ पर है ना, देखिए, उत्तम गुणाः त्वम इव उद्वहंती, त्वम इव राक्षस इव, राक्षस की तरह है। ठीक है, तो इसमें वसंत तिल का छंद है और त्वम इव कहा तो यहाँ पूर्णोपमा अलंकार भी है, क्योंकि राक्षस की जो उपमा है, तुलना है, वो उत्तम गुण वाले व्यक्तियों से की गई है, तो उपमा अलंकार है यहाँ पर। और अप्रस्तुत प्रशंसा अलंकार भी यहाँ पर है, क्योंकि जो व्यक्ति दो प्रकार के हैं वो यहाँ पर उपस्थित नहीं है, उनके बारे में कहा गया है, प्रस्तुत के द्वारा अप्रस्तुत का वर्णन किया गया है। ठीक है, तो अप्रस्तुत प्रशंसा अलंकार भी है और व्यतिरेक अलंकार भी एक पुस्तक में बताया गया है। व्यतिरेक भी किसी न किसी प्रकार से घटा सकते हैं आप लोग। ठीक है, तो इस प्रकार से अब विराध गुप्त उसको और चढ़ा रहा है कि आपको, आपने जो प्रारंभ कर दिया है कर्म, उसको शुरू कीजिए, उसको छोड़िए नहीं। एक न एक दिन तो आप चंद्रगुप्त के मंत्री बन करके ही रहेंगे, ये मैं कह रहा हूं, उसका भाव ऐसा होगा। अब देखिए, और वो अब लौकिक उदाहरणों को देखता है, सांसारिक उदाहरणों को देते हुए कहता है कि आप इस कर्म को त्यागेंगे नहीं, क्योंकि अन्य लोग भी तो अपने कर्म को नहीं त्यागते हैं जो शुरू कर देते हैं। जैसे कौन है वो, इस श्लोक के माध्यम से कहेगा, किं शेषस्य भरव्यथा न वपुषि क्ष्मानक्षिपत्ते स यत् किं वा नास्ति परिश्रमो दिनपतेः आस्ते न यन्निश्चलः किन्त्वङ्गीकृतमुत्सृजन् कृपणवत् श्लाघ्यो जनो लज्जते। निर्वाहः प्रतिपन्न वस्तुषु शताम एतद्धि गोत्रव्रतम्। अब देखिए, ये अन्य तीन उदाहरणों को देता है। कौन कौन से देता है? कहता है कि क्योंकि पुराणों में कहा गया है कि ये जो धरती है इसको शेषनाग ने अपने सिर पर उठाया हुआ है। शेषनाग है नीचे, उसके फन पर, उसके सिर पर ये पृथ्वी टिकी हुई है, ऐसा बोलते हैं। तो उसी बात को यहाँ पर दृढ़ करते हुए कह रहे हैं कि क्या वो जो सर्प है उसके सिर में भार भारी नहीं लगता होगा? अगर हम कुछ बोझ उठा लेते हैं, कुछ ही समय भी उठा लेंगे, दस पांच मिनट भी हमें भारी लगने लगता है, हम उसको नीचे रख देते हैं, फेंक देते हैं कि हम नहीं ले जाएंगे इतना भारी। तो वो यही कह रहा है कि वो जो सर्प है, किम शेषस्य भर व्यथा, भार के कारण व्यथा, कष्ट, दुख होता है क्या वपुषी? नहीं होता है क्या? क्षमानक्षपत्ते से यथ, जो पृथ्वी को फेंक देता है, नहीं फेंकता है। यहां पर एक तरह से श्लेष काकू ध्वनि निकल रही है, ठीक है। तो कह रहे हैं कि क्या सर्प को सिर पर पृथ्वी को उठाते हुए दुख नहीं होता है क्या, जो वो पृथ्वी को फेंकता नहीं है नीचे, पृथ्वी को फिर भी क्या करता है, अपने सिर पर धारण किए रहता है। यहां पर लिखा है ना, शेष नाग के शरीर पर क्या पृथ्वी के भार का कष्ट नहीं है, जो कि यह पृथ्वी को छोड़ नहीं रहा है। कष्ट है फिर भी नहीं छोड़ रहा है। क्यों? क्योंकि उसका एक नियम है, इसका व्रत है वो। दूसरी बात क्या कह रहे हैं? कह रहे हैं किम वा नास्ति परिश्रमो दिनपते आस्ते न निश्चलः। कह रहे हैं क्या भगवान सूर्य जो है उनका कोई परिश्रम नहीं है, दिन रात चलते रहते हैं, फिर भी वो निश्चल नहीं होते, रुकते नहीं है, निरंतर गति से चलते रहते हैं। ठीक है, चरैवेति चरैवेति की तरह है। तो कह रहे हैं क्या सूर्य को भी परिश्रम करने से क्या थकान नहीं होती है, जो वो निश्चल नहीं होता? आस्ते न यन निश्चल, आस्ते न यन निश्चल, यन निश्चल न आस्ते, कहने का मतलब है जो स्थिर नहीं होते हैं, परिश्रम से उनको थकान होती है फिर भी वो निश्चल नहीं होते हैं, निरंतर चल हैं, वो चंचल हैं, चलते ही रहते हैं, कहने का मतलब है। और कह रहे हैं किंत्वंगीकृतमुत्सृजन कृपणवत श्लाघ्यो जनो लज्जते। किंतु जो श्लाघ्य व्यक्ति होता है, जो प्रशंसनीय व्यक्ति होता है, जो उत्तम गुणों वाला व्यक्ति होता है, जिसकी संसार में वाह वाह होती है, जिसको सभी लोग बहुत मानते हैं, वो व्यक्ति यदि आपके जैसा, राक्षस का जैसा, यदि वह व्यक्ति कृपणवत, कृपण मतलब दीन की तरह, डरने वाले की तरह, भयभीत की तरह है वो व्यक्ति यदि स्वीकार किए गए कर्म को छोड़ देता है तो वो उसको लज्जा आती है, वो लज्जित होता है, क्योंकि वो श्लाघ्य है, वो प्रशंसनीय है, सबको, सबका उस पर विश्वास है कि ये इस कर्म को करेगा, इस कार्य को पूरा करेगा। तो जिस कार्य को करने के लिए उसने स्वीकृति ले ली है कि मैं इस कर्म को करूँगा, यदि वो व्यक्ति उस कर्म को बीच में छोड़ देता है तो उसको लज्जा होगी। लज्जा क्यों होगी? क्योंकि वो श्लाघ्य है, प्रशंसनीय है। अगर कोई सामान्य व्यक्ति छोड़ देता है तो कोई बात नहीं, इसके तो बस का है भी नहीं कुछ, इसने बीच में छोड़ भी दिया कर्म तो कोई बड़ी बात नहीं है। पर अगर कोई बहुत बड़ा व्यक्ति है जो हमेशा कर्मों को करता रहता है, पूर्ण करके ही छोड़ता है, जैसे बहुत बड़े बड़े जैसे कोई खिलाड़ी हैं, यदि वो बीच में ही छोड़ देते हैं कि मैं ये नहीं करूँगा तो वो उसके लिए लज्जा का विषय होता है। इस पंक्ति से राक्षस पर ज़ोर दिया गया है कि आप इसको नहीं छोड़ेंगे क्योंकि आप प्रशंसनीय व्यक्ति हैं, आप शेषनाग की तरह हैं, आप दिनपति सूर्य की तरह हैं, निरंतर कार्य में लगे रहते हैं। करें निर्वाह प्रतिपन्न वस्तुषु शताम एतद् भी गोत्रव्रतम। करें शताम गोत्रव्रतम किम भवति, अर्थात जो सज्जन व्यक्ति होते हैं, जो उत्तम कोटि के व्यक्ति होते हैं, वो प्रतिपन्न वस्तुषु निर्वाह, अर्थात जिस वस्तु में, जिस कार्य में, जिस व्यवसाय में वो लग गए हैं, उसका निर्वाह करना, उसका निर्वहन करना, उसको अच्छी प्रकार से निभाना, वही उनका कुल का व्रत होता है। वो उस कर्म को पूरा किए हुए छोड़ते नहीं हैं। एतद तेषाम गोत्रव्रतम भवति। गोत्रव्रतम नाम वंश कुल व्रतम, वो उनका कुल, जैसे रघुकुल रीति रीति सदा चली आई, प्राण जाय पर वचन न जाई, क्योंकि उनके कुल का क्या व्रत था कि वचन जो कह दिया है तो वो करना है, उसको मानना है, प्राण के चले जाने पर भी। इसी प्रकार से यहाँ पर भी यही कह रहे हैं, इस बात के द्वारा समर्थन कर रहे हैं, ठीक है, कि जो उत्तम, जो सज्जन व्यक्ति होते हैं वो स्वीकार किए गए कार्य को निश्चित रूप से पूरा करने के बाद ही छोड़ते हैं, ऐसा उनका कुलव्रत होता है। ठीक है, तो यहाँ पर अर्थांतरन्यास अलंकार है, क्योंकि सामान्य बातों से विशेष का समर्थन किया गया है, ठीक है, या विशेष से सामान्य भी कह सकते हैं, इनमें थोड़ा संशय हो जाता है, पर अर्थांतरन्यास अलंकार सौ प्रतिशत है इसमें। और शार्दूल विक्रीडितम नाम का छंद है, ठीक है। तो आशा करता हूं आज हमने ये तीन श्लोक पढ़े हैं, सोलह, सत्रह और अठारह, आपको समझ में आया होगा, ठीक है। आज इतना ही रखते हैं, क्योंकि विराध गुप्त जो है वो राक्षस को इन श्लोकों के माध्यम से ऊपर चढ़ा रहा है कि ताकि वो अपने कर्म में बना रहे और एक न एक दिन हमारे आचार्य चाणक्य इसको जरूर पकड़ लेंगे। अब आगे भी क्या-क्या उनके मध्य में रोचक प्रसंग चलता है वो हम कल के कक्षा देखेंगे। आप सभी का धन्यवाद। नमो नमः।